अब इसे बॉइल कर लेते हैं एक कड़ाही ले उसके अंदर यह सिंघाड़े डाल दे और अब इसके अंदर आदे कप से भी कम पानी वो डाल दे अब इसका फ्लेम ओन कर दे इससे कवर कर दे मैंने अभी इसे हाई फ्लेम पर रखा है जब इसके अंदर भाब बनेगी तो मैं इसका फ्लेम बिल्कुल लो कर दूँगी अब इसके अंदर भाब बन गई है अब इसका फ्लेम लो कर दे हाड़ों को पक्ते वे 15 मिनट हो गए और अब हमारे संघाड़े हो गए इसको स्टेन कर ले पोड़े ठंड़े होते हैं तो कि हम इसे चील लेते हैं यब रूम टेंप्रेचर पा गए अब इसे चील लेते हैं इसे घाड़े मैंने चील ले लास में इसके उपर आपकी मर्दी चाट मसाला या काला नमक वो स्प्रिंकल करें इसके उपर और अब ये खाने के लिए रैडी हैं